देखिए हम लोग समझेंगे Ambitransitive वर्ब्स, जिसमें Ditransitive हम लोग बोलते हैं, जिसमें ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव दोनों वर्ब हो सकती हैं। और हम लोग सीखेंगे Inchoative वर्ब्स या Inceptive वर्ब्स। ये मैंने डिस्कस किया था I think आपके एडजेक्टिव वाले चैप्टर में, जब मुझे याद नहीं आ रहा था, लेकिन मैंने बोला ठीक था उस समय। और हम लोग अभी देखेंगे Caussative वर्ब्स और देखेंगे हम लोग एम्प्टी वर्ब्स। नाम में देखो कुछ भी नहीं रखा होता, रियल में होता है उसका फंक्शन। अगर मैं बात करूं कोई भी वर्ड की तो वो सिर्फ एक वर्ड है, वो वर्ड एक तब तक वर्ड है जब तक कि मैं उसे किसी सेंटेंस में न डालूं और उसका मैं फंक्शन तय ना करूं कि ये ऐसे काम कर रहा है, तब तक वो एक वर्ड है अपने आप में। दूसरी बात ये है कि इतने सारे नाम वर्ब्स के जो हैं, जो मैंने अभी आपको प्लेलिस्ट में जाना तो मैंने वर्ब्स के जो बेसिक्स लेसन आपको पढ़ाए हैं, तो उन बेसिक्स में मैंने बताया कि वर्ब्स लगभग 45 तरीके से ज़्यादा के नाम उसके होते हैं, अलग अलग फंक्शन होते हैं। तो ऑलमोस्ट मैं यहाँ पे कवर कर रहा हूँ और कवर कर भी दूंगा। लेकिन सबसे बड़ी समस्या ये है कि इतने सारे नाम तो आज तक सुने नहीं बहुत सारे लोगों ने, तो क्या ये सारी सारी सीखने की ज़रूरत है? नहीं। रियल में वर्ब जो है वो ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव होती हैं, उन्हीं को अलग अलग जगह पर उन्हीं को अलग अलग जगह पर अलग अलग नाम दिया गया है। ऐसा क्यों हुआ है? वो इसलिए हुआ है क्योंकि उनका फंक्शन अलग अलग है। तो जब किसी चीज़ का फंक्शन एकदम डिफरेंट है, कुछ वर्ब्स यहाँ पर है, कुछ वर्ब्स यहाँ पर है, मैंने इनको बाहर निकाला, मैंने कहा इनका फंक्शन भाई बिल्कुल अलग है, इनको आप Caussative वर्ब्स बोल दो। तो जब हम लोग Caussative वर्ब बोलते हैं तो वो लिस्ट दिमाग में आ जाती है, अच्छा ये वाली वर्ब्स वो वाली हैं, ये ऐसे फंक्शन करेगी सेंटेंस में, इसलिए नाम रखे जाते हैं। तो अब मेरे सारे वीडियोस देखिए, आपको हर एक चीज़ समझ में आएगी। प्लेलिस्ट खोलिए, हर एक चीज़ देखिए, हर एक चीज़ पड़ी हुई है और जो नहीं वो मैं दे रहा हूँ। अब आते हैं टॉपिक पर। Ambitransitive का मतलब क्या है? एम्बी का देखो, Ambitransitive जो है उसका रूट वर्ड जो यहाँ पर निकल आता है उसका, उसमें एम्बी, एम्बी का मतलब टू, ट्रांजिटिव का मतलब ट्रांजिशन होना। कोई ऐसी वर्ब्स जो ट्रांजिशन डाले, एक नहीं बल्कि दो ऑब्जेक्ट उसके हों, यानी कि दो ऑब्जेक्ट जब किसी वर्ब के होते हैं तब वो आपकी कहलाती है Ambitransitive वर्ब। ये आपकी ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव दोनों हो सकती हैं, या फिर इसको हम लोग Ditransitive भी कहते हैं। It depends on the context, ये डिपेंड करता है कॉन्टेक्स्ट के ऊपर। पूरी लैंग्वेज, कोई भी लैंग्वेज हो, पूरी लैंग्वेज में हर एक चीज़, हर एक शब्द, हर एक फंक्शन कॉन्टेक्स्ट पर डिपेंड करता है। कब बोला जा रहा है, कैसे बोला जा रहा है, उसमें क्या लिखा है, वो सारी बातें उस पर डिपेंड करती हैं कि वहाँ पर क्या यूज़ होगा। ऐसे कुछ वर्ब्स हैं जैसे कि ड्रिंक है, ब्रेक है, ओपन है, पे है, सिंक है, रीड है, बहुत सारी वर्ब्स हैं।
अब जैसे ब्रेक में टूट जाना, ब्रेक मतलब तोड़ देना, है ना, तो टूट जाना तो ट्रांजिटिव वर्ब हो, सॉरी इंट्रांजिटिव हो गई, हैपनिंग वर्ब। तोड़ देना तो आपकी ट्रांजिटिव वर्ब हो गई। अब ये वर्ब हम लोगों ने हैपनिंग वर्ब में भी पढ़ी थी। तो देखो कोई वर्ड कहीं भी रख दो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि हम सेंटेंस से डिसाइड करते हैं। मैंने यहाँ पे अगर लिखा है तो ये तय नहीं हो गया कि आपका ब्रेक Ambitransitive ही है। अगर मैं इसको Ambitransitive बोलता भी हूँ तब भी देखो इसके अंदर इंट्रांजिटिव तो लिखा ही हुआ है। अगर ये इंट्रांजिटिव लिखा हुआ तो इसका मतलब हैपनिंग वर्ब भी इंट्रांजिटिव ही होती हैं। तो बात तो घुमा फिरा के एक ही जगह सब आ रही हैं। अब जब हम इनसे सेंटेंस बनाएंगे तब हमें क्लियर होगा कि कौन सा कैसा फंक्शन कर रहा है। आ जाओ, आई ड्रिंक, आई मेरा सब्जेक्ट हो गया, ड्रिंक मेरा वर्ब हो गया। वर्ब के बाद कुछ है नहीं तो ये हो जाएगा मेरा इंट्रांजिटिव वर्ब, क्योंकि ट्रांजिटिव वर्ब के लिए ऑब्जेक्ट होना बहुत ही ज़रूरी है। I drink water, I subject है, ड्रिंक मेरा वर्ब है, ड्रिंक what तो ड्रिंक वाटर, तो इस ड्रिंक का एक ऑब्जेक्ट भी मुझे मिल गया जो कि एक नाउन है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो ये मेरा हो जाएगा ट्रांजिटिव वर्ब। कैसी ट्रांजिटिव वर्ब है? तो ये मोनो ट्रांजिटिव वर्ब है। अब मैं यहाँ पे वर्ड दे रहा हूँ मोनो, मोनो ट्रांजिटिव वर्ब। अब मैंने मोनो क्यों बोला? मोनो का मतलब होता है एक। जो लोग साइंस से हैं उन्हें याद होगा साइंस में mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, octa, nona, deca, याद आ रहा है? मतलब जो I think इन्हें रोमन या लैटिन वर्ड्स कुछ बोलते हैं, ये नंबर होते हैं जिसमें मोनो का मतलब एक, डाया का मतलब दो, ट्राया का मतलब तीन, टेट्रा का मतलब चार, पेंटा का मतलब पाँच, हेक्सा का मतलब छः, हेप्टा का मतलब सात होता है, ऑक्टा का मतलब आठ होता है। जो लोग म्यूज़िक जानते हैं उनको पता होगा ऑक्टेव बजाओ यानी आठ स्वर निकालो, तो म्यूज़िक भी सब जगह होता है चीज़। तो मोनो का मतलब एक। जब किसी वर्ब के पास, जब किसी वर्ब के पास उसका एक ऑब्जेक्ट केवल होता है तो उसको बोलते हैं mono transitive verb. I pay, I subject हो गया, पे मेरा वर्ब हो गया। अगर मैं ध्यान दूँ तो आई पे, मैंने पे कर दिया, एक अपने में सेंटेंस पूरा है। इसका पे का मतलब ही था कि रुपए दे देना, सेंटेंस पूरा है। लेकिन इंट्रांजिटिव वर्ब क्योंकि इसके बगैर इसका ऑब्जेक्ट नहीं है, यहाँ पे ये सब्जेक्ट हो गया, ये वर्ब हो गया। आई पे हुम, आई पे हुम तो आया आंसर you, तो होम से क्वेश्चन करने पर आंसर आया यू, तो ये मेरा ऑब्जेक्ट है और है ये मेरा प्रोनाउन, कोई प्रॉब्लम नहीं, तो ये मेरा हो जाएगा ट्रांजिटिव वर्ब। कैसी है? Mono transitive verb. I pay you money, I subject हो गया, पे मेरा वर्ब हो गया, यू मेरा ऑब्जेक्ट हो गया, मनी मेरा एक और ऑब्जेक्ट हो गया। I pay whom money, I pay whom you, I pay what money, तो मैंने तुम्हें दिया और मनी दिया, इसका मतलब इस पे के पास दो ऑब्जेक्ट हो गए, object number one, object number two. अब जब कोई वर्ब के पास उसके दो ऑब्जेक्ट होते हैं तो फिर वो वर्ब हमारी कहलाती है, वो वर्ब हमारी कहलाती है डाया ट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव वर्ब।
ठीक है, तो ये यहाँ पे कहलाएगी Ditransitive वर्ब। क्लियर हुआ? दो ऑब्जेक्ट उसके पास हैं। अब देखो मैंने पे शब्द तीन बार लिया, तीन सेंटेंस में मैंने पे लिखा, एक बार इंट्रांसिटिव बना दिया, एक बार मोनोट्रांसिटिव बना दिया, एक बार Ditransitive बना दिया, Ambitransitive बना दिया। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, वो डिपेंड करता है आप कैसे उसको यूज़ कर रहे हो। क्लियर? अब आती Inchoative वर्ब्स या Inceptive वर्ब्स। ये क्या होते हैं? डिनोट्स, ये वर्ब्स जो है वो डिनोट्स करते हैं the beginning development for final stage of a change of a condition of condition. कहने का मतलब ये है कि जब कोई काम शुरू हुआ, अभी ख़त्म नहीं हुआ, कोई शुरू काम हुआ है, कोई काम स्टार्ट हुआ है और पहले से बता दिया जा रहा है कि काम शुरू हो गया है और इसकी फाइनल स्टेज आने वाली है या या आने के लिए फाइनल स्टेज पे पहुंचने वाला है या पहुंचने के लिए शुरू हो गया है। तो फाइनल स्टेज अभी आई तो नहीं, काम तो बस स्टार्ट हुआ है और मैंने बात कर रहा हूँ आखिरी स्टेज तक ये पहुँचने वाला है। तो ऐसी कंडीशन में हम लोग इनको बोलते हैं Inceptive वर्ब्स या Inchoative वर्ब्स। अभी होता कैसे वो देख लो, इरेज कर रहा हूँ, नोट डाउन कर लेना। It is get getting dark and darker. Adjective मैंने बताया था कि देखो मैं ये कह रहा हूँ कि अंधेरा हो रहा है, तो अंधेरा भी हुआ नहीं है, अंधेरा हो अंधेरा होना शुरू हो गया है और पूरा अंधेरा जल्द ही होने वाला है या फिर देर में हो जाएगा, लेकिन हो जरूर जाएगा, स्टार्ट हो गया है। तो गेटिंग यहाँ पे ये बता रहा है कि कोई काम स्टार्ट हो गया है और वो अपने एंडिंग पॉइंट पर फाइनल स्टेज पे पहुँचने वाला है। तो जब कोई काम शुरू होने वाला है, मतलब हो चुका है या होने वाला है और आगे बढ़ने वाला है, तो हम लोग उस काम को कॉम्परेटिव डिग्री यूज़ करते हैं। अब यहाँ पे कॉम्परेटिव डिग्री क्यों आया? इन सभी वर्ब्स के बाद हम लोग यूज़ करते हैं कॉम्परेटिव डिग्री। अगर डिग्री आएगी तो ऐसा क्यों, कॉम्परेटिव ही क्यों आएगी? जैसे मैं कहूँ कि अंधेरा होने वाला है या अंधेरा हो रहा है, इसका मतलब अभी थोड़ा उजाला है और थोड़े समय बाद अंधेरा हो जाएगा। मैं इस समय की, इस समय का कंपैरिजन, इस मतलब इस लाइटनिंग का जो भी उजाला अभी है, जो भी लाइट अभी है, मैं इस लाइट की और इस समय का का कंपैरिजन जो है वो आगे आने वाले समय से मैं कर रहा हूँ। देखो मैंने कहा कि अंधेरा होने वाला है या अंधेरा हो रहा है, इसका मतलब अभी हुआ नहीं है और होने वाला है, इसका मतलब मैं ये भी समझा रहा हूँ कि अभी अंधेरा कम है, अभी डार्कनेस कम है, अभी डार्कनेस और ज़्यादा हो जाए फिर तुम्हें दिखाई नहीं देगा। तो कहीं ना कहीं मैं इस समय से तुलना कर रहा हूँ आगे आने वाले समय से, ताकि तुम्हें वो चीज़ पता चल जाए, ताकि वो जो मैं समझाना चाहता हूँ वैसा हो जाए। तो इसमें कहीं ना कहीं कंपैरिजन छुपा हुआ होता है, इसलिए हम इन वर्ब्स के बाद कॉम्परेटिव डिग्री का यूज़ करते हैं। The plant is growing, plant बड़ा हो रहा है, क्या बड़ा हो चुका है? नहीं। क्या बड़ा है अभी, इसके बाद नहीं होगा? नहीं। अगर फास्ट लिखूं इसका मतलब तो वो बड़ा हुआ और रुक गए वहीं पर, लेकिन वो अगर उसकी सीमा इतनी बड़ा होना है, वो इतना हो गया, पहले वो था नहीं, इतना बड़ा हुआ, मैंने कहा पेड़ बड़ा हो रहा है, इसका मतलब क्या हो चुका है? नहीं। क्या इतनी उसकी थी? नहीं, वो तो यहाँ तक पहुँचना है। तो मैं कह रहा हूँ वो शुरू हो गया, अभी बढ़ता चला जाएगा आगे।
फाइनल स्टेज पे पहुंचने वाला है, उसकी कंडीशन चेंज होने वाली है, तो उस कंडीशन में हम लोग यूज़ करेंगे फास्टर। थोड़ा समझ में आया? तो कुछ वर्ब्स हैं स्पेशली गेट है, ग्रो है, बिकम है, कम और गो तो कम होता है, मतलब कम आता है, टर्न ज़्यादा आता है। तो इस तरह से सेंटेंस में हम लोग इन वर्ब्स का एक नाम रख देते हैं केवल, हालांकि यूज़ मैंने बता दी, इनका यूज़ ऐसे ही होता है। फिर आगे आते हैं Caussative वर्ब्स, ये हम लोग पढ़ेंगे अलग से बिल्कुल डिफरेंट वीडियो में और बहुत ही डिटेल में पढ़ेंगे। ये कुछ वर्ब्स होती हैं get, have, make, cause, allow, help, enable, beg, inspire, ऐसी बहुत सारी वर्ब्स हैं। इनमें कुछ वर्ब्स ऐसी हैं जो अपने बाद केवल वी वन लाती हैं, इसमें कुछ वर्ब्स ऐसी हैं जो अपने पास वी थ्री लाती हैं, इसमें कुछ वर्ब्स ऐसी हैं जो अपने पास टू प्लस वी वन लाती हैं, इसमें कुछ ऐसी वर्ब्स हैं जो पहले तो वी वन लाती हैं, पैसिव वर्ब्स में V two plus V one change हो जाती हैं। तो उनके अलग अलग रूल्स हैं, वो हम लोग देखेंगे Caussative वर्ब्स के वीडियोस में बहुत ही डिटेल में है। अब जैसे मैं बात करूँ कि इनका यूज़ कैसे होता है, तो इसमें जो है जैसे मैं कोई काम कर रहा हूँ, जैसे मैं आया रूम में, मैंने कहा कि रूम साफ कर देना, तो इसमें बोला किसने, तो मैंने, सब्जेक्ट कौन कौन हुआ, मैं। मैंने नौकर से कहा रूम साफ कर दो, तो देखो बोलने वाला तो मैं इंसान हो गया, लेकिन रूम की सफाई रियल में कौन करेगा, वो नौकर। अब ध्यान दो सेंटेंस में, मैंने नौकर से कहा कि रूम साफ कर दो, तो किसने कहा, मैंने कहा नौकर से, तो नौकर सब्जेक्ट में हो गया और नौकर सुनने वाला मेरा ऑब्जेक्ट हो गया। लेकिन वो साफ काम, मतलब वो रूम साफ कौन करेगा, मैं खुद करूँगा, जिसने बोला है कि वो करेगा जिसने सुना है। तो आप कहोगे सर जिसने सुना है, जो ऑब्जेक्ट है सेंटेंस में, वही रूम को साफ करेगा। तो ओवरऑल एक बात ऐसी समझ लो कि जब सेंटेंस में कोई सब्जेक्ट लिखा हो और उसमें कोई एक्शन आने वाला हो या एक्शन आया हुआ है, लेकिन उस एक्शन को वो सब्जेक्ट खुद ना करे, उसमें वो ऑब्जेक्ट करे, तो वहाँ पर वो Caussative वर्ब्स कहलाती है, जिनको बोलते हैं प्रेरणार्थक क्रियाएं। मतलब मैंने कहा और मेहनत करो तुम जरूर पास हो जाओगे, तो भले मैं बोल रहा हूँ लेकिन मेहनत करने का काम मैं नहीं करूँगा, मेहनत करने का तुम ही करोगे। तो अब यहाँ पे एक बात समझ में आई, समवन और somebody is directly responsible for an action, मतलब हम किसी व्यक्ति से कुछ कहते हैं और उससे ही काम करवाते हैं, तो कहलाते हैं Caussative वर्ब्स। कैसे? I get my mobile repaired, मैंने अपना मोबाइल सही करवा लिया। ध्यान दो सब्जेक्ट मेरा ये है और ये मेरा ऑब्जेक्ट है मोबाइल सही कराना, और ये हो गया एक्टिविटी रिपेयर करवाना। किसने किया, ज़रूरी नहीं है। ज़रूरी क्यों नहीं, जैसे ही मैंने कहा कि रोड बन गई, क्या आप कहीं पूछते हो कि रोड किसने बनाई? आपको कॉमन सेंस की बात, वो इंजीनियर ही बनाएगा, गवर्नमेंट ही ऑर्डर देगी। तो जब हमें कोई मतलब ही नहीं होता वो पैसे वो सेंटेंस आते ही, पैसे वो सेंटेंस लिखा हुआ है Caussative वर्ब में। एक और देखो, you should get your hair cut, तुम्हें अपने बाल कटवा लेने चाहिए। कौन काटेगा? ये मैं लिखूं क्या कि बाय the barber? नहीं, आपको भी तो कॉमन सेंस की बात है, बाय the बार बार लिखना ही पड़ेगा। ये सेंटेंस भी Caussative वर्ब्स में है, लेकिन you should, मैंने तुमसे कहा है तुम अपने बाल कटवाओ, लेकिन तुम अपने बाल खुद नहीं काटोगे, कोई और काटेगा। तो ये सारे के सारे सेंटेंस होते हैं Caussative वर्ब्स के। समझ में नहीं आए तो बिल्कुल परेशान मत होना, इसका सेपरेट और डिटेल्ड वीडियो मिलेगा। अब आते हैं एम्प्टी वर्ब्स। देखो एम्प्टी वर्ब्स में <coughs> जो ये बताने वाला हूँ, इनका फंक्शन अलग अलग जगह पर होता है, लेकिन मैंने इसका एक लॉजिक यहाँ पे दिया है डिटेल में। जैसे कि when an empty verb is used as a singular countable noun, singular countable noun we use a और an plus singular countable noun. कहने का मतलब ये है, जब जब मैं किसी वर्ब को नाउन की जगह पर रखूं तो हम उसको सिंगुलर काउंटेबल नाउन मानते हैं, उसके ठीक पहले उसके प्रोनाउंसिएशन के अकॉर्डिंग ए और एन जरूर लगाते हैं। जैसे कि I walk, ये मेरा सब्जेक्ट हो गया, ये मेरा हकीकत में एक वर्ब है। अगर मैं इसी सेंटेंस को चेंज करूँ, I go for a walk, देखो वॉक का मतलब टहलने जाना, यही तो होता है टहलना या टहलने के लिए जाना। अब देखो यहाँ पे जाना यहाँ पर भी है और वॉक, ये दोनों का, इन दोनों WORDS का मतलब एक ही है, लेकिन मैंने वॉक को यहाँ पर नाउन की तरह यूज़ किया। ये एक फ्रेज़ है यहाँ पर, गो फॉर ए वॉक एक फ्रेज़ होता है। तो देखो फॉर प्रपोजिशन है तो इसके बाद ये नाउन माना जाएगा और उसके पहले हमें ए लगाना पड़ा, ये एक फ्रेज़ है, रेडीमेड फ्रेज़ है। डोंट लाई, डोंट लाई, झूठ मत बोलो। यहाँ पर देखिए लाई जो है मेरी वर्ब है। अब मैं यहाँ पे इसको चेंज करता हूँ, don't tell a lie. Lie का मतलब झूठ बोलना, टेल का मतलब बोलना, लाई का मतलब झूठ बोलना। तो देखो हकीकत में इससे पूरा मीनिंग निकल रहा है, इस वर्ब का कोई मतलब ही नहीं रहा। ऐसे यहाँ पर इस वर्ब का कोई मतलब नहीं है। डोंट टेल ए लाई, झूठ मत बोलो, डोंट लाई, झूठ मत बोलो, दोनों सेंटेंस का मीनिंग सेम है। अंतर क्या है कि मैंने यहाँ पर एक वर्ब लगाई और इस वाले वर्ब को मैंने नाउन की तरह यूज़ कर दी यहाँ पर, तो ये मेरी हो जाएगी एम्प्टी वर्ब। ये गो एम्प्टी वर्ब यहाँ पर मेरी है और ये इसका कोई मतलब है ही नहीं, तो इस ये वर्ब जो है एक एज ए नाउन फंक्शन करेगी। क्यों अगर मैं इसको वर्ब मानता हूँ तो दो वर्ब एक साथ कैसे लिखी जा सकती हैं, बीच में कोई ना कोई कंजंक्शन चाहिए। तो ये यहाँ पे नाउन की तरह फंक्शन कर रहा है, इसलिए मैं यहाँ पर ए का यूज़ करता हूँ। कहने का मतलब ये है कि जब मैं किसी सेंटेंस में कोई वर्ब लास्ट में लिखूँ या फिर लास्ट में नहीं कोई वर्ब लिखूँ और उस वर्ब का जो अर्थ निकल रहा है वैसा ही मिलता जुलता वर्ड में एक और उससे पहले लिखूँ, तो ये एम्प्टी वर्ब्स कहलाती है, इनका कोई मतलब नहीं होता है। फिर इन वर्ब्स के पहले हम लोग ए और एन लगाते हैं, वही रूल मैंने ऊपर लिखा है। I have dream, मैंने सपना देखा। I have dream, sorry I have dream, ठीक है, मैंने सपना देखा, ये मेरी हेल्पिंग वर्ब है और ये मेरी मेन वर्ब है, थर्ड फॉर्म है। मैंने सपना देखा और आई हैव ए ड्रीम, मैंने सपना देखा। अब देखो यहाँ पे हैव का मतलब एक हेल्पिंग वर्ब जो बताया टेंस के बारे में, और ड्रीम का मतलब सपना देखना, ड्रीम का मतलब सपना देखना। अब मैं फिर से बात करता हूँ, यहाँ पे ड्रीम का मतलब क्या होता है, आप कहोगे ड्रीम का मतलब सपना या सपना देखना ही होता है। अब देखो यहाँ पर ये तो हो गया सपना और हैव का मतलब देखना। अब इन दोनों का मतलब सेम होता है, सपना देखना, क्योंकि यहाँ पे ये हेल्पिंग वर्ब नहीं, यहाँ पे ये मेन वर्ब है और ए फिर लगेगा मेरा यहाँ पर। तो इस तरह से हम लोग जो है जो वर्ब को सब वो नाउन बनाते हैं तो उसके पहले ए और एन लगाते हैं और आगे आने वाली वर्ब कहलाती एम्प्टी वर्ब। एम्प्टी वर्ब की वजह से ही हम लोग वर्ब के आगे ए और एन लगाते हैं, बस यही एक रूल होता है। गिव हिम अ ट्राई, अब ट्राई क्या है? ट्राई का मतलब ही होता है कि किसी को मौका देना और गिव का मतलब ही देना। तो ये तो हो गया एम्प्टी वर्ब, क्योंकि इसका जो सेंस है वो ये पूरा खुद दे रहा है, फिर इसके आगे लगाएंगे ए। इस तरह से आपने डिटेल में समझा है कि यहाँ पे कौन सी वर्ब कैसे फंक्शन करती है और किसको कैसे यूज़ किया जाता है। अब हम देखेंगे चीज़ों को, अब एडवांस लेवल से स्टार्ट करेंगे, नॉन फाइनाइट वर्ब्स और फाइनाइट वर्ब के बीच में डिफरेंस समझेंगे और चीज़ों को ध्यान से देखेंगे।